आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं TDS and TCS से रिलेटर कुछ important point उम्मीद करती हूं यह जो वीडियो आप से लोग के लिए helpful रही होगी तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और आगे बढ़ने से पहले एक चोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप से लोगों से आपको साथ के साथ नेल जाएगी नमस्ते दोस्तों मैं सुमन सर्मा आप से भी कास भागत करती हूं आपके अपने चानल सुमन एजुकेशन हब में तो चलिए डिसकस कर लेते हैं सबसे पहले TCS के बारे में हम डिसकस कर लेते हैं और गाशना है उस सबसे देखिए TCS क्लेक्ट किया जाता है आपके सेल के उपर जो आप सेल करते हैं ऑर आपने सेल किया है किसी पार्टी को 50 L inteiro रुपीस तक का शिंगल या फिर aggregate year में तो आपको उसके 50 lakh रुपिस तक अगर आपने सेल कर दिया है तो उसके आप TCS collect कर सकते हैं सामने वाली पार्टी से 0.1% यह TCS की बात हुई और वो आपको pay करना होता है जमा कराना होता है next month के 7th of every month आपको TCS जो है को government को pay करना होता है TDS के बारे में discuss कर लेते हैं तो TDS जो है आप deduct करते हैं suppose किजिए TDS अगर आपने कोई इसी services ली है जो की TDS के अंडर में fall होता है suppose किजिए आपने 194 जे legal and professional services किसी का लिया है या फिर 194C contractual basis पर किसी इसी services ली है तो यह सारे services आप लेते हैं तो उसके उपर आप जो भी उस section के अंडर में percentage आते हैं वो आप डिड़क करके और आपको government को pay करना होता है तो suppose किजिए आपने कोई ऐसी services previous month यानि कि आपने कोई ऐसी services March month में ली है तो उसका आपको pay करना है April month में TDS का जो due date होता है every month 7th को होता है next month की every month 7th को जैसे कि suppose किजिए अभी April month चल रहा है अगर आपने कोई ऐसी services ली है जिसके पर TDS जो है वो collect करना है आपको deduct करना है सामने वाली पार्टी का तो इस month का जो TDS है आप deduct करेंगे और उसको आप pay करेंगे May month में तो May month में आपको pay करना होता है अगर आप pay नहीं करते हैं suppose कि जिए इस month आपने TDS deduct किया और आपने next month में pay नहीं किया तो उसके पर penalty भी लगती है पेनाल्टी का जो है interest लगता है interest charge जो है 1.5% होता है तो every month 1.5% आपको 1.5% की according TDS का जो late आप करते हैं उसका interest आपको pay करना होता है suppose कि जिए कि इस month कोई bill था मान लिजे previous month का दे लेते हैं अगर March का कोई bill था जो कि आपने इस March में आपने TDS deduct नहीं किया और April में उसका TDS pay नहीं किया अगर आप में में करते हैं March month का invoice का में में करते हैं तो March month, April month और May month यानि कि आपको 1.5 multiplied 3 यानि कि 4.5% उसके पर जो है payment उसमें आपको 1.5% के according interest calculate करके जो TDS का जो amount होता है इसके उपर आपको calculate करना होता है कैसे करना है इस से related मैंने videos upload किये हैं आप देख सकते हैं how to calculate a TDS interest 1.5% video by human education हम इस तरीके साब video सर्च करके watch कर सकते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि exactly कैसे calculate करना है आपको बता दिया है कि इस मंत का invoice है और आपने इस मंत का जो TDS जाएगा वो next month के 7 तक जाएगा 7 तक आपको करना है अगर 7 तक आप नहीं करते हैं 7 के बात करते हैं तो आपको interest 1.5% पे करना होगा पर मंत का 1.5% है जो उस वीडियो को watch कर सकते हैं तो doubt जो है वो clear हो जाएगा कैसे आपको calculate करना है अप चलिए discuss कर लेते हैं कि TDS के return के जो due date से वो क्या है तो सबसे पहला जो quarter आता है एप्रिल से लेके जून एप्रिल में जून तो first quarter का जो TDS का due date है वो है 31st of July तो 31st of July तक आप first quarter की return कर सकते हैं 2nd quarter हो गया July, August, September इसका जो second quarter का जो है last 31st of October तक आप कर सकते हैं third quarter हो गया October, November, December यानि कि 31st of July तक आप third quarter कर सकते हैं और जो last quarter होता है January, February, March उसका 31st of May तक होता है due date 31st of May तक अगर आप कर देते हैं तो कोई आपको late fee charges नहीं लगते हैं अगर आप नहीं करते हैं तो per day 200 late fee charges है TDS return पाइल करने का तो यह हमने जो late fee है वो discuss कर लिया उसके बाद जो TCS है उसका हम discuss कर लेते हैं तो देखिए TCS आपको pay करने का last due date होता है वो same होता है जो TCS आप collect करते हैं वो every month before 7th को आपको करना होता है अगर आपने इस month TCS collect किया है तो next month before 7th आपको TCS government को pay कर देना है और TCS का जो return जाती है तो TCS के return का जो due date है वो 15 days before होता है TDS के return की जैसे कि TDS का हमने discuss किया था तो first quarter का था उसका 31st of July तो इसका हो जाएगा TCS का मैं आपको quarter wise बता देते है तो TCS का first जो है April में June first quarter के लिए 15th of July होगा July August September second के लिए हो जाएगा 15th of October October November December इसके लिए हो जाएगा third quarter के लिए 15th of June 15th of June and इसके बाद जो last quarter होता है तो same date रहेगा जिसे मैंने आपको TDS से related बताया तो यह due dates हो गए उनके तो उमीद करती हूं यह जो वीडियो मैंने आप लोग के साथ TCS अन्टीजियस से related शेयर की है यह वीडियो आप से लोगे लिए हैलफुल रही हो अगर है तो प्लीज शेयर कर दीजिए और अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे तरीके से वीडियो का आप शेयर भी कर सकते हैं सो और लोग की भी help हो सके और और लोग भी इस चीज का benefit ले सके बस आपको शेयर करना है इसली आप शेयर का option लेख सकते हैं वीडियो की नीचे आपको शो होगा उसको शेयर कर दीजिए और सब्स्राइब करना मत भूलिएगा सब्स्राइब का बटन रेट कलर में आपको शो हो रहा है तो उसको हीट करेंगे तो चैनल सब्स्राइब हो जाएगा नोटिफिकेशन भी आप अन कर लीजिए बैल आइकन पर प्रेस करके सो जो भी इन क्यूचर में वीडियो अप्लोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप किसी वीडियो को मिस नहीं कर भाएंगे